हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम क्लास सिक्स का मैथ्स का sample paper देखते हैं, जो कि बहुत ही इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले उन्होंने कहा है 205.9 का आपको क्या लिखना है, स्थानीय मान या प्लेस वैल्यू लिखनी है। तो यहाँ पे टू लिखेंगे, यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा, यहाँ पे फाइव आ जाएगा और यहाँ पे नाइन आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या कहा गया है, एक रेखा संख्या में, संख्या रेखा में आपको क्या करना है, नंबर लाइन पर आपको दिखाने हैं नंबर। तो देखो यहाँ से हम लिखेंगे ज़ीरो, ये होगा one two three four five six seven और एट, और यहाँ पे आपको टू दिखा देना है, क्योंकि यहाँ पे वन दिखा देना है, ये हो जाएगा वन, तो वन बाई टू आपका ये आ जाएगा, वन बाई एट आपका ये आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए दी गई आकृति में दो कोण बताने हैं आपको, name the two angles in the given figure. तो देखो कोई भी आप एंगल यहाँ पे बता सकते हैं, एंगल सी हो जाएगा, एंगल डी हो जाएगा, या आप इस तरह से लिख सकते हैं A B C, angle B C and D, इस तरह से कुछ भी लिख सकते हैं आप। इस खेत का आपको परिमाप बताना है। परिमाप बताने के लिए आप क्या करेंगे, इन सबको जितने भी नंबर दिए गए हैं इनको ऐड कर देंगे, जोड़ देना है इन सबको, तो आप इसका पैरामीटर निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहा गया है कि there are forty five teachers working in a school, if the number of the female twenty five remaining are males, find the ratio. क्या कह रहे हैं, एक स्कूल में पैंतालीस अध्यापक और अध्यापिकाएं हैं, उनमें से पच्चीस महिलाएं हैं, तो आपको उनका अनुपात निकालना है। तो देखो पच्चीस अगर महिलाएं हैं तो बाकी बीस क्या हो जाएंगे, यहाँ पे पुरुष हो जाएंगे, क्योंकि इन दोनों को जोड़ने पर फोर्टी फाइव आएगा। अब इसका रेशियो निकालना है तो फाइव के टेबल से आप कट करो, फाइव बाई फोर इसका क्या हो जाएगा, रेशियो हो जाएगा। नेक्स्ट देखो क्या कहा गया है, कौन से दो त्रिभुज के बी के कोण है, तो बी के कोण कौन सा हो जाएगा, एंगल डी हो जाएगा और एंगल ए हो जाएगा, ये त्रिभुज बी का कोण हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन देखो क्या कहा गया, divide sixty rupees ratio one by two. Sixty rupees को कृति और योगिता में बांटते हैं, तो सिक्सटी को किस तरह है, फोर्टी और ट्वेंटी के रेशियो में जब हम बांटेंगे तो ये क्या हो जाएगा, हमारा वन बाई टू का रेशियो बन जाएगा। नेक्स्ट देखिए, या हम इस तरह से कर सकते हैं ट्वेंटी, यहाँ पे हम कर सकते हैं ट्वेंटी आंसर में देखो क्या होगा, ट्वेंटी रेशियो फोर्टी आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या कहा गया कि निम्न पंचभुज के परिमाप ज्ञात कीजिए जिसकी प्रत्येक भुजा तीन सेंटीमीटर है। Find the perimeter of a triangle rectangle pentagon which has side measurement three, तो थ्री इंटू फाइव कर देंगे, फिफ्टीन आंसर आ जाएगा, क्योंकि पेंटागन है ना, पांच साइड्स होंगे इसको, तो थ्री इंटू फिफ्टीन है मतलब कि फिफ्टीन सेंटीमीटर आंसर हो जाएगा। इस नेक्स्ट देखिए तालिका को भरने के लिए आकृति की सहायता लीजिए, उसके बाद इसको सोल्व करना है। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, फाइव एंड नौ इक्वल है, नहीं आ जाएगा, इसको आप करके देखेंगे तो ये इक्वल नहीं होगा। Write the opposite are following, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, लॉस की जगह क्या आ जाएगा, गेन आ जाएगा, और नॉर्थ की जगह क्या आ जाएगा, साउथ, ये इसका अपोजिट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे देखिए हानि की जगह लाभ आ जाएगा, हिंदी में अगर हम देखें तो हानि की जगह क्या हो जाएगा, लाभ हो जाएगा, और उत्तर की दिशा, उत्तर की बजाय क्या हो जाएगा, यहाँ पे उत्तर की जगह एक, तो उत्तर की जगह हम यहाँ पे दक्षिण लिख देंगे। ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्या करना है, यहाँ पे प्लस माइनस का निशान लगाना है, तो देखो दो है तीन, तो हम यहाँ पे क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे, प्लस करने से क्या होगा, थ्री ऐड हो जाएगा। उसके बाद उसने कहा है दस से छोटे पूर्णांक, write for negative integers less than minus ten, तो minus eleven, minus twelve, minus thirteen and minus fourteen यहाँ पे आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सैमसन नौ रुपये पचास रुपये से एक पेन और दो ढाई रुपये का एक पेंसिल खरीदता है, बताइए कुल कितने खर्च किए, तो क्या करना है, दोनों को जोड़ देना है, आपका ट्वेल्व यहाँ पर आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए क्या कहा गया, इनको जमा करना है मतलब ऐड करना है इनका, तो इसको मिक्स फ्रैक्शन को हम प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके फिर इसको आंसर करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख लीजिए, सिक्सटीन क्वेश्चन है, माइनस छः के चार कदम दाएं चलने पर हमें किस संख्या पर पहुंचेंगे? तो इसका आंसर हो जाएगा माइनस टू। नेक्स्ट देखिए, Sunita orange weight five K G two hundred gram out of the two K G seven hundred her friend what weight of the orange left, तो इनमें दोनों में माइनस कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए एटीन, इनका हमको क्या करना है, क्षेत्रफल निकालना है या एरियाज निकालना है। नाइनटीन क्वेश्चन देखिए, एक, एक बंद कर्व बनाना है, ये तो खुला, ये हो जाएगा बंद कर्व और ये क्या हो जाएगा, खुला कर्व हो जाएगा। नेक्स्ट ट्वेंटी एट क्वेश्चन देखिए, उसके बाद twenty one question, twenty two question. Thank you.